हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। बड़ा अजीब व गरीब आज का हमारा टॉपिक है, सब्जेक्ट है, क्या? इच्छाओं को मारना कोई कोई जानता है, इच्छाओं का दमन करना भी इंसान की एक कला है। जी हाँ, जब इच्छाएं हमारे मन मस्तिष्क पे हावी हो जाती हैं तो कई बार इच्छाओं में ऐसी कुछ कुइच्छाएं होती हैं जो हमसे बड़ी गलतियां करा देती हैं। जिन लोगों को व्यसन की लत है, बुरी चीज़ें खाने पीने की आदत है, तो वो अपनी इच्छाएं कदापि रोक नहीं पाते। बड़ी शान से कहते हैं कि हम मंगलवार नॉनवेज नहीं लेते, हम गुरुवार नॉनवेज नहीं लेते। आप लेते नहीं लेते लेकिन लेते तो हैं ना आप। दिन गिनने से और दिन छोड़ने से कुछ नहीं होता, ये आपकी इच्छाएं हैं। इच्छाएं जब काबू में नहीं होती हैं तो व्यक्ति बेकाबू हो जाता है। ये तो हुई हमारे व्यसन की बात। कई बार डॉक्टर साहब हमें कह देते हैं, भाई आप चाट पकौड़ी ना खाएं, आपके लिए अच्छा नहीं है, और आप चाट पकौड़ी खाएंगे तो आप बीमार हो जाएंगे। लेकिन हम हैं कि साहब कंट्रोल नहीं कर पाते। आदमी का शरीर कितने किलो का होता, किसी का सत्तर किलो का, किसी का साठ किलो का, सिक्सटी के जी, सेवेंटी के जी, एट्टी के जी, और इससे ऊपर तो फिर पैमाने भी कई बार टूट जाते हैं। हमारे अंदर जो जिह्वा है ये, इसका वज़न कितना होता है? पचास ग्राम, सौ ग्राम लगा लो। पचास सौ ग्राम की ये जिह्वा साठ सत्तर किलो के भारी भरकम वज़न के ऊपर, शरीर के ऊपर भारी पड़ जाती है। कि साहब सामने कुछ भी आ जाए, मन आत्मा कह रही है नहीं, आत्मा कह रही है नहीं, और जीभ में पानी आ रहा है, साहब खा लेते हैं। कहीं खोमचे वाला खड़ा है, चाट पकौड़ी, कोई गोलगप्पे खा रहा है, जिह्वा में पानी उतर आता है, रोक नहीं पाते और टपाक से उतना बड़ा मुंह खोल लेते हैं कि साहब बस ज़बरदस्ती वाली बात होती है गोलगप्पा खाना भी, है ना। कई बार भाई हम हमने भी खाया है तो बड़ा बड़ा दुर्धर कार्य हो जाता है। लेकिन सब्जेक्ट ये है कि जब मना किया जाए उस वक्त में इच्छाएं अपना प्रचंड रूप ले लेती हैं। उस वक्त इच्छाएं रोकना ही एक बहुत बड़ी कला है। पूजा करते हैं कि साहब प्याज नहीं खाएंगे, ये नहीं खाएंगे, लेकिन उस वक्त में इच्छाएं प्रचंड रूप ले लेती हैं और व्यक्ति, बहुत सारे व्यक्ति नियम तोड़ देते हैं। पवित्र दिन आते हैं, नवरात्र आते हैं और बहुत सारी श्राद्ध आदि आते हैं, कार्तिक मास के महीने आते हैं, लेकिन व्यक्ति ब्रह्मचर्य खंडित कर देता है, इच्छाओं को कंट्रोल नहीं कर पाता, अपनी जो इंद्रियों को जीत लेता है उसे इंद्रजीत कहते हैं। हर व्यक्ति की बात बस की बात नहीं है ये। जैन शास्त्र में भी इंद्रियों के जीतने की ऊपर बहुत सारी व्याख्याएं की गई हैं जैन साहित्य में। अब ये तो हुआ कि हमें पता है कि ये चीज़ हम खाएंगे हमारा शरीर बेकार होगा, ये चीज़ खाएंगे हमारा धर्म बिगड़ेगा, ये चीज़ खाएंगे हमारा कर्म बिगड़ेगा, लेकिन फिर भी हम खा लेते हैं। और फिर दलीलें भी ऐसी होती हैं हमारे पास, ऐसे कमेंट्स होते हैं, ऐसी दलीलें होती हैं कि साहब आपकी दलीलों के सामने कान पकड़ ले आदमी, ठीक है साहब, तमेव माता च पिता तमेव, आप ही सब विद्वान हैं साहब, ठीक है कान पकड़ लेते हैं, अब गलती हो गई, आज के बाद आपको नहीं टोकेंगे, बहुत बड़ी गलती हो गई, आज के बाद नहीं कहेंगे, आप जो मर्जी खाइए, वो भी खाइए जो नहीं खाया जाता, सब कुछ खाइए आप, आपको नहीं टोकेंगे हम। खैर, अब हम एक स्टेप इससे ऊपर चलते हैं। ये तो एक आम सी बातें हुई। एक इतनी खतरनाक इच्छाएं होती हैं कि मैंने छोटे-छोटे बच्चों में भी उन इच्छाओं को कंट्रोल करते हुए देखा है। हम मध्यस्थ परिवार के लोग हैं, सभी बचपन से अमीरी नहीं देखते, गरीबी में भी पलते हैं और कई बार ज़िंदगी उस गरीबी की रेखा में बीत जाती है। छोटा सा बच्चा ट्रेन में सफ़र करे या छोटा सा बच्चा कहीं अपने माता-पिता के साथ बाज़ार में जावे माता पिता को तो मालूम है कि मैं इसको ये खिलौना नहीं दिला सकता, ये बिस्किट मैं इसको नहीं खिला सकता, लेकिन बच्चे की भी इच्छा देखिएगा कि वो जिद नहीं करता। आप में से ऐसे बहुत बच्चे होंगे कि साहब वो जिद नहीं करेंगे, मम्मी दिला दे, पापा दिला दे तो ठीक है, नहीं तो वो बच्चा दो रुपये का, पाँच रुपये का बिस्किट के पैकेट के लिए भी अपने मन को मार लेगा, मांगेगा नहीं। ऐसे बच्चे भी हैं, ऐसी बच्चे ऐसी इच्छाओं को लेकर के पैदा होते हैं, ऐसी आत्माएं भी धरती पर आती हैं। आप में से ऐसे बहुत लोग हैं किसका मन नहीं करता कि हम अच्छा सा खाएं, किसका मन नहीं करता कि हम भी राजा बाबू बन के रहें, किसका मन नहीं करता कि हम अच्छे से पहने, लेकिन कई बार ना अच्छे से खाने को होता है, ना अच्छे से पहनने को होता है, ना अच्छे से रहने को होता है, और व्यक्ति कमाल का किसी को महसूस भी नहीं होने देता कि साहब मैं अभाव में जी रहा हूँ, मैं अच्छे से नहीं खा पीता हूँ, मैं अच्छे से नहीं सो पाता हूँ, मैं अच्छे से बाज़ार में जाकर के कुछ भी नहीं ले पाता हूँ, मेरी आय इतनी नहीं है कि मैं सोच सकूँ कि मैं ये कर लूँ, और महसूस किसी को भी नहीं होता। देखिए उस व्यक्ति के मन से, आप में से ऐसे लाखों व्यक्ति होंगे, ऐसा शानदार मन, ऐसी ऐसी अपनी इच्छाओं को दबाने का मन, ये हर व्यक्ति के बस की बात नहीं है। हर व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता। ये गॉड गिफ्ट होता है। आपके साथ परमात्मा है, आपकी अंतरात्मा में परमात्मा आपको सहेज लेते हैं। आंसू भी टपकने से पहले आंसू रोक लेते हैं। ऐसी आंखें, ऐसी तमाम आंखें कि आंसू तक को इजाज़त नहीं है कि वो आंख से बाहर निकल कर के टपक जाए। या ये वास्तविकता है दर्शकों, ऐसे बहुत लोग हैं कि नहीं, हम रोएंगे, हम रोएंगे तो हमारे पति का मन दुखेगा, हम रोएंगे तो हमारी पत्नी क्या कहेगी, हम रोएंगे तो हमारी माँ क्या कहेगी, हम रोएंगे, हम बेटी हैं, हम ससुराल में आ गई, हम दुखी हैं, प्रताड़ित हैं, कुछ भी एक्स वाई जेड, हम रोएंगे नहीं। मम्मी जब भी पूछेगी बेटा कैसे हो, तो हम जबरन हंसेंगे, एक आर्टिफिशियल हंसी से बोलेंगे मम्मी सब ठीक है, आप सुनाओ, आपने दवाई ली, पापा वहाँ गए, ऐसा किया। मतलब हम जो हमसे पूछ रहा है हम उसकी बात को भी पर्दा डाल देते हैं और उसके मन को डाइवर्ट कर देते हैं। ऐसा मन, ऐसे लोग क्यों साहब, आप बता देते तो क्या हो जाता, लेकिन नहीं, आपका दिल बहुत बड़ा है, आपकी सोच बहुत बड़ी है, आप हार्टली बहुत अच्छे हैं।
ऐसे बहुत लोग होते हैं किसका मन नहीं करता कि मैं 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 अपने बच्चों को बहुत अच्छे से चीज़ें दिला दूं। किसका मन नहीं होता? सबका मन होता कि मैं अपने बच्चों को वो खुशियां दे दूं जो मैंने कभी ली नहीं, जिन पुस्तकों को मैंने पढ़ा नहीं बच्चों को पढ़ा दूं, जिस स्कूल जिस गली का दरवाज़ा मैंने नहीं देखा बच्चों को ले जाऊं, बच्चों को घुमा दूं, बच्चों को किताबें दिला दूं, बच्चों को उन स्कूलों में पढ़ा दूं, उस यूनिफॉर्म के साथ बच्चे को राजा बना दूं, बेटी को रानी बना दूं। किसका मन नहीं होता? किसका मन नहीं होता? लेकिन ठहर कर रह जाता है माता पिता, सोच कर रह जाता है माता पिता। किसका मन नहीं होता? सोचता तो हर माता पिता है, लेकिन अंदर ही अंदर अपनी इच्छाओं का दमन करता रहता। कुछ आगे बताऊंगा, सुनना, ये पॉइंट कहीं एंड ले जाऊंगा। हालांकि सब्जेक्ट मैंने बड़ा टिपिकल सा चुना है, आपके हृदय को छेड़ा है आज मैंने। अब ऐसी स्थिति में इतना कंट्रोल आपको आता है, दुख आप देख रहे हैं, समस्याओं से आप घिरे हैं, परेशानियों से आप घिरे हैं, और उसके बाद भी कहीं ना कहीं बहुत लोग तो ऐसे भी होते हैं, एक अजीब सा संतोष उनके मन में होता है। एक बार गुरुदेव से किसी ने ये कहा कि गुरुदेव हम कैसे पहचाने कि हमारी साधना बहुत अच्छी चल रही है? गुरुदेव हम कैसे जाने कि अब हम मोक्ष की तरफ बढ़ रहे हैं? गुरुदेव हम कैसे जाने कि हमारा जीवन आपके चरणों में लग गया है? हम कैसे जाने कि वास्तव में अब जन्म मरण के बंधन से हम बच जाएंगे? हम कैसे जाने कि हमारी साधना परवान की तरफ है, हमारी साधना को गति मिल रही है? हम कैसे जाने कि हमारी साधना अब बहुत सुंदर है, अब साधना में हम पकते जा रहे हैं? कैसे जाने? ये थोड़ा सा एक आम साधक से हटकर ऊपर की बात कर रहा हूँ। कई बार ऐसे कमेंट्स मेरे पास भी आते हैं कि गुरुदेव हमें कैसे पता लगेगा कि हमारा मंत्र सिद्ध हो गया? तो ये उनके लिए आंसर नहीं है, उनसे ऊपर की श्रेणी के साधकों की मैं बात कर रहा हूँ। तो जब गुरुदेव से ऐसा पूछा गया कि हम कैसे जाने कि हम मोक्ष की तरफ बढ़ रहे हैं, हम कैसे जाने कि जन्म मरण के बंधन से हम मुक्त हो जाएंगे, हम कैसे जाने कि हमेशा के लिए हमें वैकुंठ की प्राप्ति हो जाएगी, गुरुदेव ने कहा कि बेटे, जिस दिन सुख में भी हंसना आ जाए और दुख में भी हंसना आ जाए, जिस दिन अपने और पराये का भेद मिट जाए, जिस दिन गम में भी खुशी नज़र आए, गम क्या होता है और खुशी क्या होती है, मन में एक समानता की स्थिति आ जाए, उस दिन समझ लेना कि आपकी साधना बहुत अच्छी चल रही है। नहीं तो हम कैसे साधक हैं? साधना करते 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 मन में कितनी लोलुपताएं आती हैं कि भगवान ये हो जाए, ये कमा लूँ, ये धमा लूँ, ये घर में रख लूँ, ये ख़रीद लूँ, ये बेच लूँ। बस ख़रीदने बेचने, अपने जीवन को संवारने के लिए ही अधिकतर हम साधनाएं करते हैं, है ना। खैर, टॉपिक चेंज ना हो। तो कहने का भाव, जिस व्यक्ति ने अपनी इच्छाओं पर कमांड की है उनके लिए आज संदेश, आने वाला समय आपका शुभ जाएगा। अब आप में से बहुत हृदय ये भी कह रहे होंगे कि सर शर्मा जी, मैं साठ साल का हो गया, मैं बासठ साल की हो गई, मैं सत्तर साल की हो गई, मैं तो यही करती आ रही हूँ, तो कब समझूं कि मेरा जीवन सुख से जाएगा, कब समझूं कि ऐसा वो दिन आएगा। तो देखो, ये प्रारब्ध था जो आपने कटीले कांटों पर चल कर के भोग लिया। अगले जीवन आपके पैर मलमल पे चलेंगे, अगले जीवन में आपके पैरों का आलता नहीं हटेगा, अगले जीवन में आपको शहंशाह की गद्दी मिलेगी। ये निश्चित बात है। आपने जो काटना था अपने प्रारब्ध, कई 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 जन्म होते हैं जिसके भोग, जिसके लेखे हमें काटने होते हैं, आपने सब काट लिया। अब आपके जीवन में कहीं ना कहीं देख लेना आपकी आत्मा शांति की तरफ जा रही है। तो आप ऐसा ना समझें, अभी आप अब नकारात्मक स्थिति में मत जाइए। सारा जीवन आपने एक, जैसे कोयला अपने आप को झोंक देता है गाड़ी के अंदर, जैसे कोयला एक ईंधन बन करके झोंक देता है भट्टी के अंदर, आपने पूरा जीवन झोंका, अंगार बन के जिए हो। अब अपने आप को नकारात्मक स्थिति में मत लाइए। इच्छाओं का जमन दमन करने वाला वास्तव में बादशाह होता। राजा से भी कई बार अपनी इच्छाएं दमन नहीं होती, राजा भी बेईमान हो जाता, राजा भी लालची हो जाता, बड़े से बड़ा अफसर, बड़े से बड़ा ऑफिसर कई बार लालची हो जाता, रिश्वतखोर हो जाता, घूसखोर हो जाता, बड़े से बड़ा धर्मात्मा भी कई बार पद से हट जाता, बातों से हट जाता, धर्म से विमुख हो जाता। लेकिन वास्तव में अगर व्यक्ति अपनी इच्छाओं को अपनी मुट्ठी में रखता है और बुरी से बुरी बातों को भी दबा करके अपने जहन में रखता है और मस्त रहता है, जो होगा देखा जाएगा। ऐसी इच्छा वाले लोग आने वाले परलोक को सुधार लेते हैं। आने वाला कल आपका होगा, भगवान आपके साथ खड़े होंगे, आपके गुरुदेव आपके साथ खड़े होंगे। आप घबराइए मत, आप बिल्कुल मत घबराइए। मुझे बहुत लंबे समय से ऐसे व्यक्तियों की हृदय की आवाज़ें आ रही थी, तो मेरा मन हुआ कि मैं ऐसे एक सेंसिटिव टॉपिक को ज़रूर किसी दिन आपके साथ साझा करूंगा।
गरीबी में भी हम जीवन जी लेते हैं, अपनी इच्छाओं को मार लेते हैं। लोगों को ठंडी हवा में सोते देखते हैं, अच्छे से खाते देखते हैं, अच्छे से पहनते देखते हैं, लेकिन ईर्ष्या नहीं करते, बस अपनी इच्छाओं को मार लेते हैं। कई बार तो सब कुछ आपके पास होता है, लेकिन उसका अधिकार आपके पास नहीं होता। सामान आपका है, स्वभाव आपका है, मलकियत आपकी है, सब कुछ आपकी है, लेकिन अधिकार आपका नहीं है। खेत खलियान आपके हैं, अधिकार आपका नहीं है। भवन आपका है, अधिकार आपका नहीं है। पुत्र आपका है, अधिकार आपका नहीं है, है ना। ऐसी इच्छा में भी, ऐसी बातों पे आके भी जब आप अपनी इच्छाओं को दबा लेते हैं और बस किससे कहते हैं, अकेले में जब होते हैं तो रो पड़ते हैं। अकेले में आंखें नहीं रुकती, अकेले में रो पड़ते हैं, अकेले में कर्रा उठते हैं, भगवान से कह उठते हैं, अपने किसी अजीज से भी कई बार मन का लावा फूट जाता। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी इतनी सारी इच्छाओं को मारना हर व्यक्ति के बस की बात नहीं है। शाबाश हैं आप, धन्यवाद देता हूँ आपको, मैं शाबाशी देता हूँ। इच्छाएं कई बार जीवन में इतिहास बना देती हैं, इच्छाएं कई बार जीवन में कलंकित कर देती हैं। इसीलिए मेरे दर्शकों, आप बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से आप सोचते हैं, बहुत अच्छी आपकी सोच है और ईश्वर आपके साथ अच्छा ही करेगा। आप डरिए मत, बस ऐसे ही रहिए। और वक्त रहा तो मैं कुछ विशेष कभी मंत्र, कभी उपाय, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपके संग शेयर करूंगा। आइए, समय हो चला है आज की ध्यानमाला का, पुनः डूबते हैं आज की ध्यानमाला में माँ भगवती के श्री चरणों में।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्।
विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें कि वो पराम्बा, वो महाशक्ति सबको विशेष आशीर्वाद से अनुग्रहित करें। ओम बोलते हुए नेत्र खोलने सामान्य हो जाए। सब्जेक्ट थोड़ा लंबा हुआ, क्षमा चाहते हैं। आज की बात बस इतनी ही। कल फिर मिलेंगे किसी अन्य सब्जेक्ट, किसी अन्य विषय के साथ। दर्शकों, इस टाइप की जितनी भी वीडियोस हैं, एक धर्म के नाते, भगवान के नाते, एक अच्छे इंसान के नाते, बेटा को, बेटी को, पुत्र को, पुत्री को, मित्र को, शत्रु को शेयर कीजिए, शेयर कीजिए। उनको भी पता लगे कि उनके अंदर एक बहुत बड़ा टैलेंट है, लेकिन वो उसको भूले बैठे हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोशिश कीजिए दो चार दस बीस लोगों को हर व्यक्ति सब्सक्राइब कराने के लिए बोले। जय मां इंद्राक्षी।
गायंतम त्रायते इति गायत्री और मननात् इति मंत्र। तो बिल्कुल मंत्रों में अद्भुत शक्ति होती है, सामर्थ्य होता है, आत्मविश्वास जगाता है। और साल भर से मैं जुड़ा हूँ गुरुजी से, पटना में भी मैंने अति किया था और जो बताए गए मार्ग पर चला, काफ़ी मुझे लाभ प्राप्त हुआ है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।